तो अब आगे बात कर लेते हैं हम लोग most important question for chapter six, chapter अध्याय छः के लिए हम लोग मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। अवकलज के अनुप्रयोग, Application Of Derivatives, ठीक है। तो ये चैप्टर छः आपका कई टॉपिक से भरा पड़ा है। चैप्टर छः में अगर मैं बात करूं तो चैप्टर छः में छः टॉपिक हैं, ठीक है। स्टार्टिंग होती है अवकलज दरमापक के रूप में, फिर वर्धमान ह्रासमान, स्पर्श रेखाएं, अभिलंब, then सन्निकटन, उच्चतम निम्नतम और उच्चतम निम्नतम के अनुप्रयोग। ये कुल मिला के छः टॉपिक होते हैं। एक्सरसाइज आपकी 6.5 है, यानी 5 एक्सरसाइज है, फिर विभेद हो जाती है। तो जो एक्सरसाइज 6.5 है उसमें उच्चतम निम्नतम और उच्चतम निम्नतम के अनुप्रयोग, ये दोनों ही टॉपिक आपके एक साथ हैं। तो मतलब एक्सरसाइज आपकी कितनी है, 5 है, क्योंकि आखिरी एक्सरसाइज पांचवीं एक्सरसाइज में हमारे दो टॉपिक उच्चतम निम्नतम और उच्चतम निम्नतम के अनुप्रयोग दोनों एक साथ दिए हुए हैं। तो चैप्टर नंबर 6 के अंतर्गत हम लोग 6 टॉपिक देखते हैं अवकलज दर मापक के रूप में। इसके अलावा हम लोग बात करते हैं आपका वर्धमान ह्रासमान, स्पर्श रेखा अभिलंब, सन्निकटन, उच्चतम निम्नतम, उच्चतम निम्नतम के अनुप्रयोग, ठीक है। तो स्टार्ट कर लेते हैं हम लोग चैप्टर नंबर 6 बढ़िया तरीके से। और देखो ये टॉपिक और ये चैप्टर काफ़ी विविधताओं से भरा हुआ है, इसको अच्छी तरीके से देख लीजिएगा। उदाहरण नंबर 1, ठीक है, उदाहरण नंबर 1 इंपॉर्टेंट है, इसको कर लीजिएगा। उदाहरण नंबर 2 इंपॉर्टेंट है, इसको कर लीजिएगा। और उदाहरण नंबर हमारा 3, ठीक है। देखो अब उदाहरण 1, 2 और 3 के आधार पर सुन लीजिएगा, उदाहरण नंबर 1, 2 और 3 के आधार पर ही हमारी एक्सरसाइज 6.1 में क्वेश्चन दिए हुए। जैसे हमने उदाहरण नंबर 1, 2, 3 लगाए हैं, उदाहरण नंबर 1, 2, 3 इंपॉर्टेंट लगाए हैं, उसी आधार पर एक्सरसाइज 6.1 में आपको क्वेश्चन दिए हुए हैं, तो उनको देख लेते हैं, ठीक है। क्योंकि ये सवाल बिल्कुल सिमिलर सिमिलर है तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। 6.1 में प्रश्नावली 6.1 के अंतर्गत हम लोग इंपॉर्टेंट सवाल की बात कर लेते हैं। तो इसमें आपको कौन-कौन सवाल देखने हैं, देखिए इंपॉर्टेंट सवाल की बात कर लेते हैं। तो आप लोग लगा लीजिए दूसरा, तीसरा, पांचवा, ये इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है, इंपॉर्टेंट सवाल है। इसमें अगर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा वो मैं बताता जाऊंगा, ठीक है। इसके अलावा इसके बाद सातवां, छठवां, ठीक है, दूसरा, तीसरा, पांचवा, छठवां, और हम लोग लगाएंगे आठवां, नौवां, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट सवाल है। बारहवां, बारह सवाल लगाइए, तेरह, सत्रह और अठारह, ठीक है, यहाँ पर बहुविकल्पी सवाल पे आते हैं, सत्रह, अठारह, ठीक है। तो ये सवाल आपको 6.1 के अंतर्गत करने। 6.1 में दूसरा, तीसरा, पांचवा, छठवां, आठवां, नौवां, बारह, तेरह और सत्रह, अठारह, ये आपके इंपॉर्टेंट सवाल हैं, इनको आप करके जाइएगा रिवीजन में, ठीक है। अब आते हैं वर्धमान और ह्रासमान पर। तो ये आपका उतना एज यूजुअल आने वाला टॉपिक नहीं है। मैं ये नहीं कह, कह रहा हूं कि आएगा ही नहीं, आता नहीं है, इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा नहीं हो जाता, इससे सवाल जरूरी नहीं कि आ ही जाएं, ठीक है। लेकिन हम लोग इस पर भी बात कर लेते हैं और इसमें देखने वाले हैं कौन-कौन से सवाल आपको करने हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर कुछ नहीं करना आपको, और हम लोग सीधे आ जाएंगे उदाहरण नंबर 9 में। ये आपका भैया मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। अब इसमें आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है क्योंकि ये कई बार आया है, आता नहीं है इससे, लेकिन देखो पहली बात तो वर्धमान और ह्रासमान छोटा सा टॉपिक है, अच्छे से समझ लीजिएगा। और मैं सोचता हूँ कि वर्धमान ह्रासमान के बाद उच्चतम निम्नतम, इसमें बहुत से स्टूडेंट एक जैसी सिमिलरिटी देखते हैं, कोई सिमिलरिटी नहीं है भैया, ठीक है। अगर आपने टॉपिक अच्छे से पढ़ा है, कॉन्सेप्ट अच्छे से पढ़ा है, तो कोई सिमिलरिटी नहीं है, आप अच्छी तरीके से उस चीज़ को देख सकते हैं, उस चीज़ में डिफरेंस निकाल सकते हैं, अंतर बता सकते हैं और सवालों को अच्छे से कर सकते हैं। बस मेन होता है टॉपिक आपने अच्छे से तैयार, तैयार किया है कि नहीं किया है, ठीक है। तो अच्छे से तैयार कर लेंगे। उदाहरण नंबर 9 देख लेंगे हम लोग, ठीक है। मोस्ट इंपोर्टेंट है, लगा के ही जाइएगा इसको, उदाहरण नंबर 9। Then हम लोग आगे बढ़ेंगे और इसमें हम लोग लगाएंगे उदाहरण नंबर आपका 12, ठीक है। ये भैया इंपॉर्टेंट सवाल है, लगा लीजिएगा बढ़िया तरीके से, ठीक है। इंपॉर्टेंट नंबर, आपको उदाहरण नंबर 12, इंपॉर्टेंट नंबर नहीं, उदाहरण नंबर 12 और उदाहरण नंबर 13, ये हमारा इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको भी हम लोग करेंगे, ठीक है, इसको लगा लीजिएगा। इसके बाद हम लोग बा-, बात करेंगे प्रश्नावली 6.2 में, ठीक है। तो प्रश्नावली 6.2 में एज यूजुअल बहुत ज़्यादा नहीं सवाल, लेकिन हम लोग कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 3 आप लगा के जाइएगा, ये इंपॉर्टेंट रहेगा आपका, ठीक है। इसके बाद हम लोग सीधे बढ़ेंगे और इसमें आप लगाइएगा सातवां, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर दसवां, ये हमारे पास इंपॉर्टेंट सवाल है। इसके बाद 13वें नंबर का सवाल, ये जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। और इसके बाद हम लोग बात करेंगे 17 और 19, ये सवाल लगा लीजिएगा, ठीक है। 17वें नंबर का सवाल लगा लीजिएगा और 19, बहुविकल्पी सवाल है तो लगा के जाइएगा, जाइएगा। अब बात करते हैं स्पर्श रेखाएं और अभिलंब, ये भैया आपका मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। अवकलज दरमापक के रूप में वर्धमान ह्रासमान इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन स्पर्श रेखाएं और अभिलंब से आपको सवाल जरूर से जरूर देखने को मिलते ही मिलते हैं, ठीक है। तो इसमें हम लोग बात कर लेते हैं कौन सा उदाहरण आपको लगाना है। सबसे पहली बात, ये आपका उदाहरण नंबर 15 इंपॉर्टेंट सवाल भाई, इसको लगा के जाइएगा, ठीक है। इसके अलावा उदाहरण नंबर 16 भैया मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको तो आपको लगा के ही जाना है उदाहरण नंबर 16 को, ठीक है। इसके बाद हम लोग सीधे आगे बढ़ेंगे, अभी कुछ नहीं, कुछ नहीं, यहाँ पर कुछ नहीं, यहाँ पर कोई ज़रूरत नहीं लगाने की, मतलब इंपॉर्टेंट सवाल है, लेकिन हम लोग बढ़ जाएंगे उदाहरण नंबर 20 पर, ठीक है। उदाहरण नंबर 20 लगा लीजिएगा भैया, उदाहरण नंबर 20। अब लोग, हम लोग सीधे बढ़ेंगे प्रश्नावली पर 6.3 पर, ठीक है। तो प्रश्नावली 6.3 में अब देखो, अगर आपने ये सवाल लगा लिए हैं 15, 16, 20, इसका मतलब आपका टॉपिक अच्छे से तैयार है, ठीक है, और आपको कोई दिक्कत नहीं है। अब हम लोग एक्सरसाइज 6.3 में सवाल देखने वाले हैं। ज़्यादा सवाल है, मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट की बात कर लूँगा। पाँचवा लगाइएगा, पाँचवा लगा लीजिएगा। इसके अलावा हम लोग आठवां लगाएंगे, दसवां लगाएंगे, ठीक है, दसवां आपका मोस्ट इंपोर्टेंट है भाई, दसवां मोस्ट इंपोर्टेंट की कैटेगरी में रखिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट है दसवां, ठीक है। ग्यारहवां मोस्ट इंपोर्टेंट है, मोस्ट इंपोर्टेंट है ग्यारहवां, ठीक है, अच्छे से लगा लीजिएगा ग्यारह। इसके बाद आप यहाँ कुछ नहीं, सीधे बढ़िए आगे और हम लोग आ जाते हैं बीस पर, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप बीसवां लगाइएगा, बीसवां इंपॉर्टेंट है। बीस के बाद हम लोग लगाएंगे बाईस, तेईस, तेईस भैया मोस्ट इंपोर्टेंट है, तेईस आपका मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। और बाईस भी मोस्ट इंपोर्टेंट है, बाईस भी मोस्ट इंपोर्टेंट है भैया। बीस, बाईस, तेईस, हम लगाएंगे चौबीस भी, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है चौबीस, बीस, बाईस, तेईस, चौबीस, ठीक है, और फिर छब्बीस, सत्ताईस, ये बहुविकल्पी है, ठीक है। तो ये सवाल आपको लग-, तो इसमें जैसे मैंने आपको बता दिया इसमें कौन-कौन से आपको लगा लेने हैं, अच्छी तरीके से आप लगा लीजिएगा बीस, बाईस, तेईस, चौबीस और छब्बीस, सत्ताईस, ये सवाल तो आपको लगा के ही जाना है, ठीक है। अब हम सन्निकटन बात कर लेते हैं। तो सन्निकटन वैसे भी आपका ज़्यादा, अ, खास टॉपिक नहीं हो जाता क्योंकि इससे बहुत सारे सवाल आने के चांसेस नहीं रहते हैं, ठीक है। फिर भी हम लोग बात कर लेंगे, कुछ सवाल आपके हैं जो आपको लगा के ही जाने हैं, जैसे उदाहरण नंबर तेईस, ठीक है, इसको बढ़िया तरीके से लगा के जाइएगा, इंपॉर्टेंट सवाल है उदाहरण नंबर तेईस। Then उदाहरण नंबर चौबीस लगा के जरूर जाइएगा, उदाहरण नंबर चौबीस को देख लीजिएगा अच्छी तरीके से, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेंगे सीधे एक्सरसाइज पर, प्रश्न नंबर सिक्स पॉइंट फोर में। तो अगर आपने उदाहरण नंबर तेईस लगा लिया है तो उदाहरण नंबर तेईस के आधार पे, मतलब शुरुआत से आपको ये सारे सवाल बन जाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर आपने मेरा वीडियो लेक्चर देखा है तो अभी आपको कोई ज़्यादा खास प्रॉब्लम नहीं होने वाली, ठीक है। तो सिक्स पॉइंट फोर के आधार पर हम लोग सिक्स पॉइंट फोर में हम लोग क्वेश्चन नंबर दो लगाएंगे, ये इंपॉर्टेंट सवाल है आपका, और तीन लगाएंगे, ये इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। सात लगाएंगे, ये आपका इंपॉर्टेंट सवाल है। इसके बाद हम लोग आठ और नौ, ये आपके इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सवाल हैं, लगा लीजिएगा। सिक्स पॉइंट फोर में दो, तीन, सात, आठ, नौ, ये हम लोग लगा के जाएंगे। अब बात करते हैं लॉन्ग जहां से आपका बनता है, ठीक है। यहाँ से आपको निश्चित तौर पे एक लॉन्ग सवाल, दीर्घ उत्तरीय सवाल फंसता ही फंसता है, उच्चतम और निम्नतम, मैक्सिमा एंड मिनिमा से, ठीक है। तो इस पर हम लोग बात कर लेते हैं और इस पर आ, सीधे बढ़ेंगे हम लोग और इम्पोर्टेंट सवाल देखेंगे। यहाँ पर आप कुछ नहीं कहिए, यहाँ पर आप कुछ नहीं कीजिए और हम लोग बढ़ते हैं सीधे उदाहरण नंबर थर्टी फोर पर, ठीक है। यहाँ पर करना आपको कुछ भी नहीं। और इम्पोर्टेंट सवालों की कैटेगरी में सबसे पहले उच्चतम निम्नतम के अनुप्रयोग के अंतर्गत आपका उदाहरण नंबर चौंतीस, कई दफा सवाल पूछा गया है उदाहरण नंबर चौंतीस, और बेहतरीन सवाल है, बहुत ही सिंपल चीज़ है। अगर ये इस पर मैंने वीडियो लेक्चर आपको बना के दे रखा है तो इसमें कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए। हम लोग उदाहरण नंबर चौंतीस लगा के जाएंगे, ठीक है। अब उदाहरण नंबर चौंतीस के आधार पे, उदाहरण नंबर जैसा चौंतीस हम लोग लगाने वाले हैं, इसी प्रकार का सवाल हम लोग एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट फाइव में भी काफ़ी सवाल देखते हैं, तो उनको भी अच्छे तरीके से हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो उदाहरण नंबर चौंतीस लगा लेंगे, then अभी कुछ नहीं, ठीक है, और आगे बढ़ेंगे और सीधे हम लोग बढ़ने वाले हैं उदाहरण नंबर अड़तीस देखेंगे, ठीक है।
ये वाला सवाल। अब अगर आपको मेरा वीडियो लेक्चर देखा है तो मैंने यहाँ पर इस वाले सवाल में आपको बताया कि इस वाले सवाल में ये जो शुरुआत है, इस शुरुआत को आपको याद रखना है कि ये शुरुआत कैसे हुई, ठीक है। कहते हैं ना, जैसे कहा जाता है कि किसी भी नॉवेल को लिखने में उसकी शुरुआत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, या फिर कोई भी नॉवेल, मैंने एक उदाहरण ले लिया क्योंकि मैं नॉवेल ज़्यादा पढ़ता हूँ और मैं उसको ज़्यादा, बहुत सारी नॉवेल मैंने कंज्यूम की है, बहुत सारी नॉवेल को मैंने पढ़ रखा है, फैंटेसी नॉवेल करके। तो आ, मेरा कहने का मतलब है कोई भी काम होता है, ठीक है, कोई भी काम होता है, कोई भी काम की शुरुआत सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। उसी प्रकार इस क्वेश्चन में भी है, इस क्वेश्चन की शुरुआत भैया बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने शुरुआत कर ली तो आपसे क्वेश्चन पूरा बन जाएगा। उदाहरण नंबर अड़तीस आप अच्छे तरीके से देख के जाइएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और इसमें हम लोग बा-, बात करेंगे। अब सीधे हम लोग प्रश्नावली सिक्स पॉइंट फाइव पे आते हैं। सीधे कुछ नहीं, यहाँ पर कोई आपका वर्क नहीं है और सीधा आप उदाहरण नंबर ये आप लोग कर लीजिएगा, उदाहरण नंबर उनतालीस कर लीजिएगा एक बार, ठीक है, उदाहरण नंबर उनतालीस लगा लीजिएगा निरपेक्ष मान के आधार पर। अब हम लोग प्रश्नावली पर आते हैं, ठीक है। कोई हेलीकॉप्टर हेलीकॉप्टर नहीं करना यहाँ पर, कोई भी हेलीकॉप्टर हेलीकॉप्टर नहीं करना है। आ जाइए सिक्स पॉइंट फाइव पर, ठीक है। तो प्रश्नावली सिक्स पॉइंट फाइव की बात कर लेते हैं फटाफट, और इसमें आप लोग के पास बहुत सारे सवाल हैं उच्चतम और न्यूनतम पर आधारित, लेकिन मैं आपसे कहूँगा कि पहले का दूसरा लगा के लीजिएगा, पहले का हम लोग दूसरा लगा लेंगे, ठीक है, पहले का दूसरा। अब यहाँ पर कुछ नहीं, सीधे बढ़ेंगे आप लोग और ये लगा लीजिएगा तीसरे का पांचवा, ठीक है, तीसरे का पांचवा लगा लीजिएगा। अब हम लोग सीधे बढ़ेंगे, सातवां सवाल लगाने आपको, इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है। नौवां सवाल लगा लीजिएगा, इंपॉर्टेंट सवाल है। इसके बाद हम लोग बात करेंगे बारहवां सवाल, ये आपका इंपॉर्टेंट सवाल है। तेरह, देखो मैंने आपसे बात की ना उदाहरण नंबर चौंतीस में, उदाहरण नंबर चौंतीस के आधार पे आपका तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, ये सारे आपको कर लेने हैं, ठीक है। बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह और सोलह भी एक ही जैसा है, तो आप इसको भी लगा लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे, उ-, उ-, उन्नीस, ठीक है, उन्नीस लगा लीजिएगा, फिर हम बीस लगा लेंगे, इक्कीस लगा लीजिएगा जरूर। इसके अलावा तेईस, चौबीस, पच्चीस, और अब ये सारे सवाल आपको लगाने हैं, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस और उनतीस, ठीक है, ये आपको सब सवाल लगाने हैं। देखो सिक्स पॉइंट फाइव, जैसे मैंने आपसे कहा कि उच्चतम न्यूनतम से लॉन्ग आपका बनता ही बनता है, तो फिर ये सारे सवाल आपके इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। उन्नीस, बीस, इक्कीस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, ये सारे सवाल अच्छी तरीके से लगा लीजिएगा, इन सवालों को आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। विविध उदाहरण की भी बात कर लेते हैं। विविध उदाहरण में आपको कौन से सवाल लगाने हैं, यहाँ पर कुछ नहीं, और हम लोग सीधे बढ़ेंगे एग्जाम्पल नंबर फोर्टी फाइव पर, ठीक है। तो अभिलंब का समीकरण, अभिलंब का समीकरण ये आप लगा लीजिएगा, ठीक है, फोर्टी फाइव इंपॉर्टेंट सवाल है।
ठीक है, 45 लगा के जाएंगे आप लोग। इसके बाद हम लोग 46 लगाएंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है आपका, कई बार आया है, ठीक है। ये वाला सवाल आप लगाइएगा 46। देन हम लोग यहाँ पर कुछ नहीं, और हम लोग आगे बढ़ जाएंगे और हम लोग एग्जाम्पल देखने वाले हैं 49, ठीक है। ये वाला सवाल आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है। इस सवाल को एक बार अच्छे से देख लीजिएगा, 49। अब हम लोग विविध प्रश्नावली पर बढ़ जाते हैं और विविध प्रश्नावली देखेंगे, ठीक है। यहाँ पर कुछ नहीं, कुछ नहीं, विविध प्रश्नावली पर बढ़ जाते हैं। और मिसलिनियस एक्सरसाइज के अंतर्गत चैप्टर 6 की आपको जो इंपॉर्टेंट सवाल लगाना है वो दूसरा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, ये लगा लीजिएगा जरूर से जरूर, हर हाल में ये सवाल लगा लीजिएगा, ठीक है। और इसी आधार पे, लॉग के आधार पे कई सवाल और बनते हैं। अगर आपने अनसॉल्व देखा है तो इसमें लॉग के आधार पे कई सवाल बनते हैं, उनको देख लीजिएगा। चौथा सवाल लगा लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद यहाँ पर कुछ नहीं, और हम लोग दसवां सवाल लगाएंगे, ठीक है। दसवां सवाल लगा लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है आपका सवाल ये। दसवें सवाल के बाद हमारा ये पंद्रहवां सवाल इंपॉर्टेंट है, लगा लीजिएगा जरूर से जरूर। सत्रहवां, अब आप बिल्कुल सब सब लगाएंगे, सत्रह, अठारह, उन्नीस, अब तो ये बहुविकल्पी हो गए ना, उन्नीस से चौबीस तक बहुविकल्पी है तो ये सब लगा लीजिएगा। उन्नीस, उन्नीस के बाद बीस, इक्कीस और बाईस, तेईस और हमारा चौबीस नंबर का सवाल, ठीक है। तो ये चैप्टर नंबर सिक्स के जो मोस्ट इंपोर्टेंट और इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके चैप्टर नंबर सिक्स के अंतर्गत है। तो इन सभी सवालों को आपको रिवीजन करना है और इनको एक ना एक बार तो लगाना ही लगाना है, ठीक है। आपके पास इतना टाइम रहेगा कि इन सवालों की आप अच्छे से रिवीजन कर पाओ, अच्छे से प्रैक्टिस कर पाओ। तो NCERT बुक के अंतर्गत आपको कौन से सवाल लगा लेने हैं इस पर मैं एक बार फिर से आपको बता दूं, और एक साथ मैंने इस, इस तरीके से ले लिए ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। So most important question tick for chapter six application of derivative, ठीक है। और अवकलज, आपकी ये अवकलज के अनुप्रयोग के अंतर्गत चैप्टर छः के अंतर्गत आपको जो NCERT किताब से मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन कर लेने हैं रिवीजन के तौर पे, वो उदाहरण देख लीजिए। उदाहरण में आप लगा लेंगे क्वेश्चन एक, दो, तीन, नौ, बारह, तेरह, पंद्रह, सोलह, बीस, तेईस, चौबीस, चौंतीस, अड़तीस, पैंतालीस, छियालीस, उनचास, ये उदाहरण आप लगा लीजिएगा जरूर। प्रश्नावली छः दशमलव एक एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट वन के अंतर्गत आप क्वेश्चन लगाएंगे क्वेश्चन नंबर दो, तीन, पाँच, छः, आठ, नौ, बारह, तेरह, सत्रह, अठारह, ये क्वेश्चन लगा लीजिए। प्रश्नावली छः दशमलव दो में आप लगाएंगे क्वेश्चन नंबर तीन, सात, दस, तेरह, सत्रह, उन्नीस, ये लगा लीजिए। इसके अलावा प्रश्नावली छः दशमलव तीन में आप लगाएंगे क्वेश्चन नंबर पाँच, दस, ग्यारह, बीस, बाईस, तेईस, चौबीस, छब्बीस, सत्ताईस।
प्रश्नावली 6.4 में आप लगाएंगे क्वेश्चन नंबर, ये आपका सन्निकटन वाला है, सो इसमें आप लोग लगाएंगे 2 3 7 8 9। और प्रश्नावली 6.5 में आप लोग लगाने वाले हैं पहले का दूसरा 7 9 12 13 14 15 19 20 21 23 24 25 26 27 28 29। और विविध प्रश्नावली, इसको जरूर आप अच्छे से लगा के जाएंगे। विविध प्रश्नावली के अंतर्गत आप लोग लगाएंगे क्वेश्चन नंबर 2 4 10 15 17 18 19 20 21 22 23 24। इसमें आपका मोस्ट इंपोर्टेंट है प्रश्नावली 6.3, ये बिल्कुल आपको जरूर से जरूर लगाने लेना। प्रश्नावली 6.3 जरूर से जरूर लगा लीजिए। प्रश्नावली 6.5 आप अच्छी तरीके से लगा के जाइएगा, बढ़िया तरीके से। और विविध प्रश्नावली, ये आप 6 प्रश्नावली में 3 प्रश्नावली आपके पास मोस्ट इंपोर्टेंट है जो आपको हर हाल में लगा लेनी है। 6.5, 6.3, 6.5 एंड विविध, इनको आपको अच्छी तरीके से लगा लेना और इनको बिल्कुल भी कोई भी कोताही नहीं ब-, बरतनी है। बाकी के मैंने आपको पूरे चैप्टर में बता दिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कौन से सवाल हैं जो आपको लगा लेने हैं। 100 आउट ऑफ 100 के लिए आखिर आप क्या पढ़ें, किस तरीके से पढ़ें ताकि आपके 100 आउट ऑफ 100 आ सकें कक्षा 12 गणित के अंतर्गत। तो मेरी थ्योरी के हिसाब से आपको ये चीज़ें करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए, अगर आप NCERT बुक से पढ़ रहे हैं तो NCERT बुक के अंतर्गत रिवीजन करने के लिए, देखिए रिवीजन का वक्त है ये, रिवीजन के लिए आपको मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के लिए टिक लगवा दिए हैं, तो उस वीडियो के आधार पर आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर लीजिएगा वहाँ से NCERT बुक से, अगर आप NCERT बुक से तैयारी कर रहे हैं। और अगर आप किसी रेफरेंस बुक का, किसी प्राइवेट बुक का इस्तेमाल कर रहे हैं, किसी प्रकाशन का, अलग प्रकाशन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो भी अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप अगर NCERT बुक का त-, तैयारी कर रहे हैं तो फिर मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के लिए टिक लगवा दिया है ताकि आप जल्दी से जल्दी रिवीजन कर सकें, तो वहाँ से वो देखिए। इसके अलावा अगर आपके पास कोई क्वेश्चन बैंक है, अब क्वेश्चन बैंक क्या होता है, तो क्वेश्चन बैंक एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बुक होती है, ठीक है। इसे यूपी बोर्ड में, यूपी बोर्ड में क्वेश्चन बैंक के नाम से जाना जाता है। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की हमारे पास बुक होती है इसे यूपी बोर्ड में क्वेश्चन बैंक के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा इसे राजस्थान में इसे आइडिया के नाम से जाना जाता है। तो अलग-अलग बोर्ड में अलग-अलग नाम से जाना जाता है, आप उसको ज़रूर पढ़ें। इसके अलावा आप अनसॉल्व्ड लगाएं, ठीक है। अनसॉल्व्ड लगाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, यानी कि लास्ट ईयर के पेपर, ठीक है। अनसॉल्व्ड आप हर हाल में लगाएं। अगर आपके पास समय कम है तो कम से कम अभी अगर जितना भी आपका समय है तो एक पेपर तो आपको लगा के लगा के जाना ही है, ताकि आपको पता चले कि जो आपका पेपर आता है वो किस तरीके से आता है। और अगर आपके पास थोड़ा सा समय है तो कम से कम 3 से 5 पेपर आप जरूर सॉल्व करके जाएं। और जितने ज़्यादा आप पेपर सॉल्व करेंगे उससे उत-, उतना ही आपको एक्सपीरियंस होगा, आपको पता चलेगा कि पेपर किस तरीके से आता है, क्वेश्चन कहाँ से किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये ज़रूरी है। तो इतना आप कर लेते हैं और अगर थोड़ी सी आपको किस्मत अच्छी रही और पेपर आपका बहुत बढ़िया आ गया, ज़्यादा कठिन नहीं आया पेपर, क्योंकि कभी-कभी पेपर बहुत कठिन दे दिया जाता है, अगर पेपर सिर्फ मॉडरेट आया या थोड़ा सा स्लाइटली सिंपल आ गया तो आपको 100 आउट ऑफ 100 आने से कोई नहीं रोक सकता। इसके अलावा ये तो कोई किस्मत की बात, अगर थोड़ा सा सिंपल पेपर हो गया, लेकिन अगर आपने जी तोड़ मेहनत करी है, झोला छाप बोरा फाड़ के मेहनत करिए, तो फिर आपको 100 आउट ऑफ 100 लाने से कोई नहीं रोक सकता। तो ये सारी मेरी एक थ्योरी है जहां पर आपको ज़रूरी है कि आप NCERT बुक में मेरे द्वारा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टिक लगाए हैं वो अच्छे से तैयार कर लें। इसके अलावा आप क्वेश्चन बैंक देख सकते हैं और आप अनसॉल्व देख सकते हैं। अनसॉल्व आप जरूर देखा करें लास्ट ईयर के पेपर, और वहाँ से आप तैयारी जरूर करें। खास बात ज़रूरी ये है कि आपने अपना सिलेबस किस तरीके से तैयार किया है, इस बात को ज़रूर ध्यान रखें कि सिलेबस आपको आपके बोर्ड के अनुरूप, जो आपके बोर्ड ने कम या ज़्यादा जो भी किया है उस अनुरूप आपने अच्छी तरीके से तैयारी की हो और आपके दिमाग में आपका सिलेबस ज़रूर हो। तो इस प्रकार से यह वीडियो यहीं समाप्त होता है। उम्मीद है वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट्स करना मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑल सेलेक्ट जरूर कर लीजिए ताकि जो भी नया वीडियो आपको मिले उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए और आप अपनी वीडियो लेक्चर के साथ, अपनी क्लास के साथ अपडेटेड बने रहें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। और अगर आप लाइव क्लासेस को ज्वाइन करना चाहते हैं, लाइव क्लासेस को अटेंड करना चाहते हैं तो हमारे एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड करें, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप प्ले स्टोर में भी सर्च कर सकते हैं XPclasses, वहाँ से भी आप हमारी एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड करें। लाइव क्लासेस के साथ साथ वहाँ पर आपको फ्री पीडीएफ, नोट सॉल्यूशन और एक डेडिकेटेड व्हाट्सएप ग्रुप भी प्रोवाइड किया जाता है, ताकि जो भी कुछ आपका डाउट हो आप अपने डाउट को उस व्हाट्सएप ग्रुप के थ्रू पूछ सकते हैं और अपनी क्यूरी को सॉल्व कर सकते हैं। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को जरूर फॉलो करें। फेसबुक, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और ट्विटर के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएंगे। सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, तो उनको आप फॉलो जरूर कर सकते हैं। वहाँ पर हमें मिलेंगे अगली वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।